किसको जाता है इसका स्रे किसको जाता है इतनी प्रगति हो रहे हैं स्रे किसको जाता है देश गरिब से गरिब व्यक्ति का भला कर रहा है इसका स्रे किसको जाता है आपका जवाब गलत है ये मोदी के कारण नहीं ये सब आपके एक बोट की ताकत ने किया है आपने मोदी को अशिरवाद दिया है और इसलिए ये जो पुन्यकार्य है उसके आप भी उतने ही हकदार है साथियों, राजनितिक पार्टियों का इदाइत्व होता है कि वो जनता की समस्याओं का समाधान करे लेकिन कॉंग्रेस पार्टी खुद ही समस्याओं की जननी है आप आजादी के बाद से गिनना शुरू किरिए देश का विभाजन हुआ मजहब के नाम पर ये विभाजन किसने करवाया किसने करवाया किसने करवाया देश आजाद होते ही कश्मीर में समस्याओं खड़ी कर दी गई कश्मीर में समस्याओं किसने परदा की जराब पूरी ताकत से बताईए दिल्ली तक आवाज जानी चाहिए एक कश्मीर को किसने मुसिबत बढ़ागा हमारे आसपास ही दुनिया के कई देश आजाद हुए वो हमसे कहीं आगे बढ़ गए लेकिन हमारा भारत पिछड़ता गया तब जाजातर समय देश में किसकी सरकार थी देश दसकों तक आतंकवाद का शिकार रहा आए दिन कहीं भी बंबलाष्ट हो जाते थे तुस्ति करन के लिए आतंकवाद्यों को समरक्षन कौन देता था आतंकवाद्यों को समरक्षन कौन देता था देश में नकसलवाज जैसी समस्या इतनी विक्राल हो गई ये लाल आतंक किसकी देन था साथियों आजादी के साथ दसक बाद तक राम मंदिर का पांचो साल पुराना विवाद बना हुआ था अयोद्य में राम मंदिर के निर्मान पर अडंगा कौन लगाता था हडंगा कौन लगाता था कौट में किस पार्टी के लोग भगवान राम के अस्तित्वर पर सवाल उठाते थे कौन सी पार्टी के वकील सुप्रीम कौट में जाकर कहते थे कि राम मंदिर पर फैसला न सुनाए किस पांटी ने राम मंदिर प्रांट प्रतिष्टा आउजन का बहिश्कार किया किस पांटी ने दसकों तक बाबा साम आम बेड़कर को भारत रत्न नहीं मिलने दिया इतने दसकों से हमारे लोग पिछड़ा वर गायों को समिधान का दर्जा देने की माग करे थे किस ने पिछड़ा वर के साथ दोखा किया हर बात का जबाब एक ही है एक ही एक नहीं है एक ही एक नहीं है साथियों पिछले दस वर्षों से कॉंग्रेस सक्ता से बहार है आपने NDA को पुर्ण मभुमत दिया हमने देश की बड़ी-बड़ी समस्याओं का स्थाही इलाज किया है आज महरास्त ही नहीं बलकि पुरे देश में नक्सलवाद कमजोर पड़ गया है जो गड़ चिरोली नक्सली हिंसा के लिए जाना जाता था अब उसकी चर्चा विकास और स्टील कमपनी के लिए हो रही है हमारा गड़ चिरोली अब फौला सिटी बनने जा रहा है भाईयो बहनों हमारे यहां मराठी में एक कहावत होती है कडू कार ले तूपा तल ले साखरित गोल ले कार विकास प्रियक लिए है